नमस्कार, आज का टॉपिक है AC resistance. जब किसी wire में करंट फ्लो होती है आई, तो उसका पावर लॉस होता है आई स्क्वायर आर। जब AC current फ्लो होती है तो AC resistance DC resistance से ज़्यादा हो जाता है और frequency जितनी ज़्यादा होगी AC की, resistance की वैल्यू उतनी ज़्यादा होगी। ये दो कारणों से होता है, एक है skin effect, एक होता है proximity effect. अब पहले हम skin effect के बारे में जानेंगे। मान लीजिए conductor है, conductor का ये डायमीटर है और करंट ऐसे फ्लो हो रही है। तो जब conductor में करंट फ्लो होती है और ये AC हो तो क्या होता है, इस करंट की वजह से इसके चारों ओर मैग्नेटिक फ्लक्स पैदा हो जाता है। ये हमने फ्लक्स दिखाया है, एच दिखाया है, मैग्नेटिक फील्ड दिखाई है। और अगर करंट चेंज हो रही हो तो फ्लक्स भी चेंज हो जाता है। जब फ्लक्स चेंज होता है तो उसकी वजह से इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हो जाता है इसी wire के अंदर। इंड्यूस्ड ईएमएफ की वजह से इसमें एडी करंट फ्लो होने लगती है और इस इंड्यूस्ड ईएमएफ की वजह से जो इलेक्ट्रॉन हैं जिसकी वजह से करंट फ्लो होती है वो किनारे की ओर जाने लगते हैं। इसको बोलते हैं skin effect. इसकी वजह से क्या होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन किनारे या आउटर साइड में चले जाते हैं तो पूरे एरिया में करंट फ्लो नहीं होती, खाली किनारे होती है, जैसे ये हमने दिखाया है। ये क्रॉस सेक्शन एरिया है। जैसे ये wire है, wire को यहाँ से कट कर दें, इधर से देखें तो सर्किल नज़र आएगा ना, वो सर्किल ये है। और जो रेड कलर है ये हमने करंट दिखाई है, करंट फ्लो हो रही है। तो इस पूरे wire में अगर frequency हाई है या AC है, AC में frequency होती है, करंट किनारे चली जाती है, बीच में नहीं फ्लो होती, जिसकी वजह से इसका resistance बढ़ जाता है। और इस एरिया को वैसे करंट यहाँ सबसे ज़्यादा होती है, फिर कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम, बीच में जीरो हो जाती है करीब करीब। इस डिस्टेंस को डेल्टा बोलते हैं या skin depth. डेल्टा क्या होता है कि जिस डिस्टेंस में 63% करंट फ्लो होती है वो डेल्टा होता है। अब यह है skin depth with frequency.
ये फार्मूला है स्किन डेप्थ का। अब इधर देखिए, अगर आप इसको कैलकुलेट करें, ये हमने कॉपर के लिए दिखाया है, ये मटेरियल पे भी डिपेंड करता है। ये देखिए लिखा है electrical रेजिस्टिविटी हर मटेरियल की अलग अलग होती है। तो 50 हर्ट्ज पे स्किन डेप्थ होती है 9.3 mm और frequency बढ़ाते जाइए 10 किलो हर्ट्ज पे सिर्फ ये 0.66 mm रह जाती है, 100 किलो हर्ट्ज पे 0.21 mm रह जाती है और 1 मेगा हर्ट्ज पे बहुत कम हो जाती है। मतलब ये जो wire है किनारे से अगर आपकी frequency 100 किलो हर्ट्ज है तो सिर्फ 0.21 mm तक ज़्यादा करंट फ्लो करेगी, अंदर कम करंट होगी। तो डेप्थ जैसे जैसे कम होती जाती है resistance बढ़ता जाता है। ये हमने प्लाट दिखाया है frequency with skin depth का। ये लॉग स्केल में अगर आप प्लाट करें इसको तो ऐसा आता है। ये कॉपर का है, स्ट्रेट लाइन है। देखिए हर मटेरियल का अलग अलग होता है क्योंकि हर मटेरियल की रेजिस्टिविटी अलग अलग होती है। अब proximity effect क्या होता है? मान लीजिए दो wire हैं, आसपास हैं, दोनों में करंट फ्लो हो रही है high frequency की, तो हर wire दूसरे wire में इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा करता है। ये wire इसमें ईएमएफ पैदा करेगा और ये वाला wire इसमें करेगा। इसकी वजह से ईएमएफ की वजह से इसमें एडी करंट फ्लो होने लगती है, जिसकी वजह से करंट पूरे एरिया में फ्लो नहीं होती, खाली किनारे चली जाती है। स्किन में क्या होता था, दूसरा wire नहीं था, इसी में चारों ओर करंट फ्लो होती थी, बीच में नहीं होती थी। इसमें क्या हो रहा है, दो wire हैं, एक दूसरे को प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। हम मान लीजिए दो wire हैं, ये ये हमने क्रॉस सेक्शन एरिया दिखाया है, मतलब इस wire को आप कट कर दीजिए और इस साइड से देखिए तो सर्किल नजर आएगा, ये वो दोनों हैं और दोनों में एक ही साइड में करंट फ्लो कर रही है, जैसे हमने यहाँ दिखाया है। तो जब एक ही साइड में दोनों में करंट फ्लो करती है, देखिए दोनों हमने क्रॉस दिखाए हैं, मतलब डायरेक्शन एक ही है, यहाँ पे रिवर्स है, एक में करंट अंदर जा रही है, एक में बाहर आ रही है। तो मान लीजिए दो wire हैं, उनमें करंट एक ही डायरेक्शन में है, तो जो करंट है वो बाहर की ओर कंसंट्रेट हो जाती है आउटर साइड में। ये रेड कलर है जो करंट फ्लोइंग है, पूरे में करंट फ्लो नहीं कर रही, शिफ्ट हो गई है, इस wire में ये साइड में, इस wire में ये साइड में, दूर जा रहे हैं एक दूसरे से। इसकी वजह से इन दोनों wire का resistance बढ़ जाता है।
जिसको बोलते हैं proximity effect. तो हमें नए रेजिस्टेंस का कैलकुलेशन करना पड़ता है, लॉसेस बढ़ जाते हैं वायर में। हम मान लीजिए दो तार ऐसे हैं, ये दोनों, जिनमें करंट रिवर्स है, एक में एक डायरेक्शन में है ऐसे, दूसरे में रिवर्स में है। तब क्या होता है, यहाँ पे दूर जा रही थी करंट, यहाँ पे पास आ जाती है। ये क्रॉस दिखाया या डॉट दिखाया, ऐसी शो करते हैं, ये डायरेक्शन शो करता है, डॉट एक डायरेक्शन और ये क्रॉस दूसरा डायरेक्शन। तो जब अपोजिट डायरेक्शन में दो conductor होते हैं, उनमें करंट फ्लो होती है, तो करंट एक दूसरे के पास आ जाती है। मगर प्रॉब्लम यहाँ पर भी है, यहाँ पे भी करंट पूरे conductor में फ्लो नहीं कर रही, खाली किनारे कर रही है, तो यहाँ पे भी रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। फर्क ये है कि यहाँ पे बाहर की साइड में फ्लो होती है करंट, यहाँ पे अंदर की साइड में। ये भी proximity effect है। हम मान लीजिए तीन conductor हैं, तीनों में करंट फ्लो हो रही है, तो जब करंट एक डायरेक्शन में फ्लो होती है तो जो करंट के इलेक्ट्रॉन पार्टिकल हैं वो भागने की कोशिश करते हैं एक दूसरे से दूर। यहाँ पे क्या होगा, एक साइड में करंट है ना तीनों में, तो ये वाला आउटसाइड की ओर जाएगा, यहाँ पे करंट का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, इस वाले में यहाँ पे करंट का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, दूर है, और बीच वाले में यहाँ और यहाँ होता है। तो इन तीनों wire में देखिए कि करंट पूरे एरिया में फ्लो नहीं कर रही, थोड़े एरिया में फ्लो कर रही है, तो तीनों wire का resistance ज़्यादा हो जाएगा और लॉसेज बढ़ जाएंगे। ये skin effect और proximity effect SMPS transformer में काफ़ी अप्लीकेबल होता है, क्योंकि उसमें high frequency वोल्टेज और करंट यूज करते हैं। आज यहीं समाप्त करते हैं।